नमस्कार दोस्तों, मैं तरुण और मैं स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Tarun trakin tech में। अगर आप एक CSC VLE हैं या कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं और यदि आप पैन कार्ड के सर्विस पे काम करते हैं तो आपके लिए जो है एक अपडेट निकल के आया है। UTI PAN portal में आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो ऑप्शन है वो आ चुका है। कुछ दिन पहले जो है लॉगिन करने से पहले आपको ओटीपी से वेरीफाई करना होता था और इसके बाद अब जो दूसरा अपडेट है इसमें आपका पुलिस वेरिफिकेशन और उसके बाद पैन कार्ड अपलोड करना होगा। तो CSC VLE अपना पैन कार्ड और पुलिस वेरिफिकेशन किस प्रकार से अपलोड करेंगे तो आज के इस वीडियो में आप स्टेप बाय स्टेप जान पाएंगे। तो सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है, इस पर आपको अपना डिजिटल सेवा पोर्टल लॉगिन कर लेना है और इसका जो सर्च बॉक्स है इस पर आपको टाइप करना है पैन कार्ड। तो इसके बाद जो यहाँ पहला ऑप्शन मिल रहा है PAN card service Aadhaar online, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो ये रिडायरेक्ट कर देता है यूटीआई पैन का ऑफिशियल साइट पे। तो इसके बाद यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करना है। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं कि आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे एक ओटीपी भेजा गया है। उस ओटीपी को यहाँ इंटर करना है, उसके बाद सबमिट पर क्लिक करना है। तो हम ओटीपी इंटर कर देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ जो है आपको एक इन्फॉर्मेशन मिल रहा है कि काइंडली अपडेट your profile. तो आपको इस ओके पे क्लिक करना है। यहाँ जो है पर्सनल डिटेल आपको कुछ नहीं करना है और इसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट में आने के बाद यहाँ आपको यदि फ्रेंड्स आप इसको अपडेट नहीं करते हैं और यहाँ पैन कार्ड और पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट को अपलोड नहीं करते हैं तो आप जो है यूटीआई से पैन कार्ड नहीं बना पाएंगे। आपका ये सर्विस जो है डीएक्टिव हो जाएगा आपके सीएससी पोर्टल से। तो आप लोग चाहते हैं कि हमारा यूटीआई पैन पोर्टल चालू रहे तो आपको जो है इस पर पैन कार्ड और पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट यानी कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है अपडेट कर देना है। तो इसमें अपडेट करने के लिए आपको यहाँ चूज फाइल पे क्लिक करना है और आपका पैन कार्ड जहाँ भी रखा हुआ है आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और ओपन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं जो कि है यहाँ अपलोड सिर्फ पीडीएफ में ही लेगा, जेपीजी में नहीं लेगा। तो हम पहले जेपीजी को पीडीएफ में कन्वर्ट कर लेते हैं, फिर आपको बताते हैं। इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। फिर से आपको कोई एक ब्राउज़र ओपन करना है, इस पर आपको टाइप करना है जेपीजी टू पीडीएफ और इसका पहला वेबसाइट जो आएगा इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे सेलेक्ट जेपीजी पे क्लिक करना है और आपको जिसको भी जे पीडीएफ में कन्वर्ट करना है उसको लेना है और उसके बाद कन्वर्ट टू पीडीएफ, यहाँ पे आपको दिख रहा है कन्वर्ट टू पीडीएफ, इस पर क्लिक करना है। तो आप देख पा रहे हैं ये जो है पीडीएफ में बन चुका है। तो फिर से हम चूज फाइल पे क्लिक करेंगे और उसके बाद हमारा पैन कार्ड जो अपलोड हो गया और उसके बाद हम यहाँ पे पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट को भी अपलोड कर देंगे। और इसके बाद यहाँ जो है police verification certificate issue date, तो यहाँ आपको जो है किस डेट को इशू हुआ है वो सर्टिफिकेट वो यहाँ पे टाइप करना है। तो पहले आप यहाँ से देख लें कि किस डेट को जो है इशू हुआ है, तेरह छः तेईस। यदि फ्रेंड्स जिसके पास भी पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट बना हुआ नहीं है, यानी कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट, और ये जो सर्टिफिकेट बनता है ये नज़दीकी थाने से बनाए जाते हैं, तो आपको ऑनलाइन करना है। तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट को किस प्रकार से ऑनलाइन करना है हमारे चैनल पे वीडियो डाला हुआ है, आप एक बार चेकआउट कर लें, नहीं तो और उस वीडियो का लिंक जो है हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। साथ ही इस वीडियो का आई बटन में भी पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट किस प्रकार से ऑनलाइन करना है उस वीडियो का भी लिंक होगा, तो आप एक बार देख लें, उसके बाद अपना कैरेक्टर सर्टिफिकेट पहले बना लें, उसके बाद यहाँ पे अपलोड करें। तो इतना सब होने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। तो आप देख पा रहे हैं हमारा जो है सक्सेसफुली सबमिट हो गया है और हमने डॉक्यूमेंट जो है अपलोड कर दिया है। और इसको जो अपडेट होने के लिए जो है 24 घंटा का समय लगेगा। तो इसके बाद आपको ओके पे क्लिक करना है और फिर से यहाँ जो है आई होप कि वीडियो पसंद आया होगा आप सभी को। और यदि वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।